नमस्कार, मैं राजपुरोहित मधुर जी, आप देख रहे हैं astro tak. सनातन संस्कृति में सबसे पवित्र त्यौहार मनाया जाने वाला गणपति एक ऐसा महोत्सव मनाया जाता है जो गणेश चतुर्थी के नाम से जाना जाता है। गणेश चतुर्थी एक ऐसा पवित्र, एक ऐसा पावन त्यौहार है। कहा गया है कि गणा नाम ईशः, जो गणों में श्रेष्ठ हों, जो देवताओं में श्रेष्ठ हों। यदि हम किसी भी यज्ञ, किसी भी अनुष्ठान या कोई भी ऐसा मांगलिक उत्सव, मांगलिक कार्यक्रम की तरफ जब जब हम आगे बढ़ते हैं तो भगवान गणेश को हम स्मरण करते हैं, उनको याद करते हैं और उनका पूजन पाठ करते हुए हम आगे उस क्रिया पर बढ़ते हैं। जी हाँ, इस वीडियो को आप ध्यान से सुनिएगा। गणेश चतुर्थी कब मनाई जाती है, सबसे पहला विषय तो ये है। भाद्रपद के शुक्ल पक्ष में आने वाली चतुर्थी तिथि को गणेश चतुर्थी मनाई जाती है और इस बार यह गणेश चतुर्थी शनिवार को है। शनिवार यानी तारीख पड़ रही है सात सितंबर। सात सितंबर दिन शनिवार को भाद्रपद शुक्ल पक्ष के चतुर्थी को यह गणेश चतुर्थी पवित्र त्यौहार मनाया जाएगा। अब इस त्यौहार के पीछे की भूमिका है क्या, ऐसा क्या है इस खास त्यौहार में जो भगवान गणेश से जुड़ा हुआ है? सभी देवताओं का जन्मोत्सव, जन्म महामहोत्सव मनाया जाता है। उसी जन्म महामहोत्सव के अंतर्गत विघ्नहर्ता प्रथम वंदनीय पूजनीय भगवान गणेश हैं। गणेश का जन्मोत्सव इसी भाद्रपद के चतुर्थी तिथि को ही हुआ था, जो कि गणेश चतुर्थी के नाम से जानी जाती है। भगवान गणेश का जन्म दो प्रकार से, दो विधि से बतलाया गया है। माता पार्वती के पुत्र कहलाते हैं, गौरी नंदन कहलाते हैं, गणपति कहलाते हैं। लेकिन शास्त्रों के कथाओं के अनुसार, दंत कथाओं के अनुसार, अन्य मतों के अनुसार एक कथा ऐसी भी आती है जब भगवान गणेश का सर जो है उनके शरीर से अलग हो गया, अर्थात कट गया, तो माँ भगवती पार्वती बहुत नाराज होती हैं। नाराज होने की परंपरा पर जब वो क्रोध अवस्था में आती हैं तो समाज के लिए, संसार के लिए, संपूर्ण देवताओं के लिए एक रोष का बहुत बड़ा प्रतीक माना गया उस समय। और इन सब विसंगतियों को देखते हुए भगवान गणेश को एक हाथी का सर लगाया गया। हाथी का सर लगाया गया जब, तो उसी दिन भगवान का एक दोबारा से जन्म होता है, अर्थात गणपति का गणेश चतुर्थी पर जन्मोत्सव एक रूप में वह भी मनाया जाता है कि जब भगवान का सिर नहीं कटा था उससे पूर्व, और जब भगवान का सिर कट गया उसके बाद गजानन अर्थात हाथी का सिर लगाया गया, तब से भी एक नया जीवनदान प्राप्त हुआ। अब रही बात कि इनका नाम उस दिन से क्या-क्या पड़ा।
भगवान गणपति को विशेष रूप से बारह नामों से जाना जाता है। प्रथमं वक्रतुंडम च एकदंतम द्वितीयकम तृतीयम कृष्णपिंगाक्षम गजवक्त्रम चतुर्थकम लंबोदरम पंचमं च षष्ठम विकटमेव च सप्तमं विघ्नराजेंद्र धूम्रवर्णम तथाष्टमम नवमं भालचंद्रम च दशमं तु विनायकम एकादशम गणपतिम द्वादशम तु गजाननम। जो बारहवां नाम भगवान गणपति का निकल करके आ रहा है वो गजानन कहलाता है। गज अर्थात हाथी, आनन अर्थात मुख। जो देवता जो ऐसी शरीर पर जहाँ पर साक्षात हाथी का मुख लगा हो, ऐसे गजानन, ऐसे एकदंत, ऐसे लंबोदर गणपति का जन्म गणेश चतुर्थी पर मनाया जाता है। विशेष रूप से शास्त्रोक्त मान्यताओं के अनुसार आपको मैंने एक संपूर्ण सूक्ष्मोत कथा मैंने आपको बताई। अब गणेश चतुर्थी के व्रत को जो लोग करते हैं, व्रत किया क्यों जाता है, आखिर क्या है? एक माँ सदैव अपने पुत्र के जीवन दान की कामना करती है, उसके दीर्घायु की कामना करती है। जिस प्रकार माँ भगवती गौरी ने अपने पुत्र की कामना से समस्त देवताओं की उस समय आराधना की थी। अब इस गणेश चतुर्थी व्रत को करने वाली उन माताएं, बहनें बहनें जिनके जीवन में पति नहीं है और वो विवाह के लिए आगे अपना बहुत लंबे समय से प्रयास कर रही हैं, तो एक पवित्र ऐसा व्रत है जिसको करने से उनके जीवन के संपूर्ण विघ्न जो है उसका समन हो जाएगा। उन माताओं के जिनको संतान नहीं है, गणपति जैसा तीक्ष्ण बुद्धि वाला, तीव्र बुद्धि वाला, विवेकी, ज्ञानियों में अग्रगण्य एक ऐसा देवतुल्य बालक जन्म लेगा जिससे आपके कुल में पवित्रता आएगी। इसलिए व्रत कहा गया है कि व्रत के बहुत सारे नियम हैं, बहुत सारे आचरण हैं, बहुत सारी ऐसी क्रियाएं हैं व्रत के अंतर्गत जो ध्यान में रखी जाती हैं। लेकिन गणेश चतुर्थी एक ऐसा पवित्र व्रत है जिसको करने के लिए आपको क्या करना चाहिए। खासकर कोई भी व्रत आप रखें तो काम, क्रोध, मद, लोभ, अहंकार, किसी भी प्रकार की कोई ईर्ष्या, गलत प्रलाप, इन चीज़ों से आपको बचना चाहिए। जब आप इन चीज़ों का त्याग करते हैं तो आपके मन, वाणी, कर्म, वचन, ये सब कुछ आपका पवित्र होता है। मनसा वाचा कर्मणा, ये भक्ति के तमाम प्रकार के स्वरूप भी बतलाए गए हैं। विशेषतः नौ रूप से भक्ति होती है। अब हम मुख्य बिंदु पर आते हैं कि भगवान गणपति का गणेश चतुर्थी का ये महामहोत्सव दस दिन तक क्यों मनाया जाता है। आखिर क्या इसमें ऐसी विशेषता है कि यह दस दिन तक मनाया जाता है। कहा जाता है कि जब उस काल में गजानन का मुख अर्थात जब हाथी का मुख लगा तो देवता नृत्य करने लगे, संत ऋषिगण महात्मा अप्सराएं नृत्य करने लगी। ऋषि गणों के द्वारा, महात्माओं के द्वारा, देवताओं के द्वारा बड़े बड़े यज्ञ यजन होने लगे कि आज से किसी भी देवता की कोई भी पूजन पाठ, यज्ञ, यज्ञादिक अनुष्ठान या कोई भी ऐसा मांगलिक अवसर होगा तो सर्वप्रथम वंदनीय पूजनीय गणपति होंगे, जो कि गणों में ईश कहलाते हैं, गजानन कहलाते हैं। तो ये दस दिन तक व्रत जो किया जाता है, दस दिन तक जो यह अनुष्ठान चलता है, महामहोत्सव मनाया जाता है, उनके एक नवीनतम जन्म से जुड़ा हुआ है। दूसरा इसका भाग ये भी देखा जाता है कि जब महाभारत काल की कथा वेदव्यास जी के द्वारा लिखने के लिए भगवान गणपति से आग्रह किया गया तो भगवान गणेश ने इस कथा को लिखने के लिए दस दिन तक समय लगाया। उस दस दिन में भगवान गणपति ने अपनी सुंदर लेखनी से महाभारत काल की कथा को समलंकृत किया, उसको लिखा। ऐसा बाता, ऐसा मनाया जाता है, बताया जाता है कि तब से ऐसी परंपरा आई कि महाभारत में तमाम प्रकार के अपने ही लोगों ने छल किया, स्त्रियों के साथ अन्याय हुआ। ऐसे लोग, ऐसा परिवार जहां पर स्त्रियों के चीर हरण हुए, ऐसी तमाम प्रकार की विसंगतियों से निकलते हुए पांच पांडवों ने द्वारिकाधीश के साथ, भगवान कृष्ण के साथ युद्ध पर विजय प्राप्त की थी। ऐसे ही तमाम प्रकार की चीज़ें ऐसे आती हैं निकल करके कि जब भगवान कृष्ण की उपस्थिति में, सुदर्शनधारी की उपस्थिति में ये महाभारत काल की कथा, संपूर्ण गाथा भगवान गणपति ने लिखा, तो तभी से देवताओं द्वारा, मनुष्यों द्वारा, ऋषियों द्वारा यह दस दिन तक महामहोत्सव मनाया गया। खास करके यह महामहोत्सव आप लोग महाराष्ट्र की तरफ अधिक देखते होंगे, लेकिन यह संपूर्ण सनातनियों में, संपूर्ण भारतवर्ष में ही नहीं अपितु विदेशों में भी भगवान गणपति का महामहोत्सव मनाया जाता है। अब आज के इस पवित्र अवसर पर इस वीडियो में अंतिम में आपको बहुत खास, बहुत सूक्ष्म चीज़ें बताएंगे कि जो व्यक्ति व्रत रख रहे हैं उनको भी कैसे वरदान मिले, जो व्रत नहीं रख पा रहे हैं उनको इस व्रत का संपूर्ण आशीर्वाद कैसे प्राप्त हो। प्रत्येक मानव चाहता है कि मेरा जीवन संपूर्ण विघ्नों से कहीं न कहीं वो निर्विघ्न हो, अर्थात कोई भी विघ्न बाधा हमारे जीवन में ना हो। गजाननम भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बूफलचारुभक्षणम उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वर पाद पंकजम। इस सुंदर से श्लोक का गायन करते हुए भगवान गणपति की प्रतिमा को आप अपने घर में स्थापित करें। सबसे मुख्य बिंदु ये है कि शनिवार है। शनि ने भी अपने जीवन में इतना संघर्ष किया था कि उनके पिता का संपूर्णतः प्रेम न प्राप्त होते हुए मातृत्व प्रेम में शनि ने अपना राजस्व स्थापित किया था। ऐसे ही भगवान गणपति हैं। आपको संपूर्ण जनमानस को, स्त्रियों का, नारियों का, माताओं का, बहनों का सबसे पहले गणेश चतुर्थी के दिन सम्मान करना चाहिए, यानी उन्हें प्रणाम करना चाहिए। भगवान गणेश को लाल आसन पर विराजमान करें, उनको विधिवत पंचामृत से स्नान कराएं, दूध दही घी मधु शक्कर से, गंगा जल से स्नान कराएं, सुंदर वस्त्रों से, अलंकारों से उन्हें समलंकृत करें। ध्यान रहे, अगर मिट्टी की मूर्ति आप ला रहे हैं, मृदा मूर्ति है, तो आप दूर से ही स्नान कराएं। स्नान कराते हुए आप ओम गंग गणपतये नमः इस मंत्र का जप करते रहें, उनको षोडशोपचार से विधिवत पूजन करें और अंततः जब पूजन विराम की तरफ हो तो सुंदर आरती करें। आरती घी के दीपक का हो। कहा गया है कि कपूर की आरती की जाती है। भगवान गणेश के इस पवित्र जन्मोत्सव पर कपूर की आरती आपको इसलिए करना है कि यदि भगवान को पूजन करते हुए या स्थापित करते हुए किसी भी प्रकार की कोई नज़र लग गई हो तो उस कर्पूर आरार्तिक्य से, कर्पूर की आरती से भगवान का नज़र वो जो है उतर जाए। ऐसा पवित्र भाव रखते हुए भगवान का पूजन करें। लड्डू का भोग लगाएं। लड्डू के भोग लगाने के साथ साथ हरी दूर्वा का अंकुर जो होता है उसकी मालाएं बना करके भगवान गणेश को समर्पित करें। आपके कुल में, आपके वंश में एक सुंदर नौनिहाल आएगा जो गणपति जैसा होगा, जो गजानन जैसा बुद्धिमान होगा। तमाम प्रकार के विघ्न बाधाओं से लोग ग्रसित रहते हैं। इस गणेश चतुर्थी के पवित्र व्रत पर एक छोटा सा उपाय करने से आप सबके जीवन में तमाम प्रकार की खुशहाली के संकेत आ सकते हैं। जी हाँ, वो उपाय मैं आपको बताता हूँ। भगवान गणेश को हल्दी और केसर युक्त जल चढ़ाने के बाद उन या उनका पद प्रक्षालन करने के बाद या स्नान कराने के बाद उसी जल को यदि किसी रोगी व्यक्ति को पान कराया जाए या स्वस्थ व्यक्ति को पान कराया जाए तो उस व्यक्ति के जीवन में, उसके शरीर में मानसिक तौर से लेकर के कार्य क्षेत्र में कोई बाधा आ रही होगी तो उन बाधाओं का शमन होता है और वह व्यक्ति तीक्ष्णता से, तीव्रता से अपने कार्यों की तरफ आगे बढ़ता रहता है। दूसरा ये कि भगवान गणेश को आप जब तिलक लगाएं तो हल्दी का तिलक लगाएं। हल्दी का तिलक मस्तक में सुशोभित करने के बाद जिस पात्र में आपने उस तिलक को रख रखा है उसी तिलक को, यानी कि वो उच्छिष्ट हो गया अर्थात प्रसाद हो गया, उसको संपूर्ण घर वालों के मस्तक में सुशोभित करें। यदि आप बहुत लंबे समय से किसी घर मकान की परीक्षा प्रतीक्षा कर रहे हैं तो उस प्रतीक्षा के अंतर्गत गणेश चतुर्थी एक ऐसा पवित्र व्रत है, अनुष्ठान है, एक ऐसा महामहोत्सव है कि आज के दिन किसी भी मंदिर में, किसी देवालय में पीले पुष्प की माला को समर्पित करते हुए, पीत वस्त्रों को धारण करते हुए आज के दिन अगर आप मंदिर में वो माला समर्पित करते हैं तो यकीनन मानिए जिस प्रकार से भगवान के मंदिर में उस मूर्ति में वो माला मुस्कुराती रहती है, ऐसे ही आपके जीवन में तमाम प्रकार की सुख सुविधाएं भी मुस्कुराएंगी। सदैव आप स्वस्थ रहें और सुंदर से गणपति इस महामहोत्सव का आनंद लें। ऐसी ही जानकारी के साथ आप हमारे साथ बने रहें astro tak पर। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।